लेटस कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस कबरे सबसे पहले बजे के बीच मुंबई के मीरा रोड, हिंदूश मर्शान भूमी, जोगर्स पार्क में किया गया जहां पर तारक महता के सेट से काफी किरदार उन्हें अंतिमम बार देखने और उन्हें अंतिमम विदाई देने के लिए पहुँचे थे यहां पर जो भी किरदार देखे उनमें से एक थे सीरियल में चालू पांडी का किरदार निभाने वाले दया शंकर पांडे जिनकी आँखें इस मनजर को देखते ही नम हो गई और उसके बाद वो कुछ नहीं बोल पाए और उनकी आँखों से आसू निकल पड़े और उसके बाद जो देखे वो थे सीरियल में पोपट लाल का किरदार निभाने वाले शाम पाठक जिनका ये मनजर देखकर सुद भुद्वार ही खो गया था जैसे की आप सभी देखी रहे है इन सभी को ये सदमा से भन करना काफी मुश्किल हो गया है तारक महता का रोल करने वाले शैलिश लोधा जी भी इस अंतिम संसकार में दिखाई दिये और उनका हाल भी ये मनजर देखकर काफी आहात हुआ लगा हम सभी की तरह ही उन्हें भी ये सब देखकर बिस्वास करपाना मुश्किल लग रहा था नटुका का उर्फ घंशामनायग भी इस अंतिम यात्रा में शामिल होने के लिए गये थे इनकी शकल देखकर ही आप अंदाजा लगा सकते है कि ये खबर सुनकर ये कितने हताश हुए होंगे और इस बात का इन्हें कितना दुख हुआ होगा जब बेटे कवी कुमार की डिंड बोडी के पास उंकी माता जी नेले बस्तरों में पहुची तो उनसे रहा नहीं गया और फुट-फुट कर रोने लग पड़ी और साथ में कवी कुमार की दादी भी दिखी इन सभी को कवी कुमार के जाने का दर्द जहल पाना मुश्किल हो चुका है और किसी को भी इस बात पर यकीन ही नहीं हो रहा है कि अब कवी कुमार उनके बीच नहीं रहे है अंजले मेहता का रोल निभाने वाली ने हां मेहता भी अंतिन यात्रा में देखी उनकी हालत भी बहुत ही खराब थी और इन्हें देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इन्हें भी इस बात का कितना दुख हो रहा होगा डॉक्टर हाथी की पत्नी का रोल निभाने वाली अमबिकार अमजनकर भी यहां दिखाई दी और उनकी हालत तो आप सोच ही सकते हैं ये सब देखने के बाद कितनी खराब हो गई होगी हर दिन मिलने वाला इंसान ऐसे चला जाए तो दुख तो होता ही है